हेलो बच्चों, welcome to RPCLASSES। आज की वीडियो में हम करेंगे इंग्लिश जो सिक्स्थ क्लास की है, इसकी हम पोएम करेंगे Whatif. Whatif यानी यदि ऐसा होगा तो, यानी क्या होगा यदि ऐसा हो तो। जैसे अगर हम सोच लें कि यदि अभी भूकंप आ जाए तो, हम धरती में समा जाएं तो, यानी जो अपना दिमाग है वो बहुत बार कुछ उल्टा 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 सोचता रहता है। वही इस कविता में हुआ है, इस पोएम में पोएट क्या कह रहा है देखिए। अभी हम जैसे इसको करेंगे, आज पोएम को भी पढ़ेंगे, साथ में इसके स्टैंजा और जो उसके अंदर से Question/Answer बनते हैं वो भी इसमें से हम आज करेंगे। क्या है, last night while I lay thinking here some Whatif crawled inside my ear. वो क्या कहता है कि लास्ट नाइट, पिछली रात मेरे दिमाग में या फिर मेरे कानों में क्या गूंज रहा था, क्या काल्पनिक जो भय था वो गूंज रहा था कि यदि कुछ ऐसा हो जाए, यदि ऐसा हो जाए तो क्या होगा, ऐसा डर या ऐसा कुछ गुनगुना रहा था मेरे कानों में। And pranced and partied all night long and sang their same old Whatif song, यानी मुझे इसने पूरी रात सोने नहीं दिया और यही सॉन्ग मेरे कानों में चलता रहा। Whatif I am dumb in school, यदि मैं स्कूल में गूंगा हो जाऊं तो। Whatif they have closed the swimming pool, यदि स्विमिंग पूल बंद हो गया तो। यानी इस टाइप से Whatif Whatif मेरे दिमाग में गूंजता रहा। ये था आपका फर्स्ट स्टैंजा। इसके हम देख लेते हैं कि क्या-क्या Question/Answer इसमें से बन सकते हैं। देखिए तो हम इसके अब Question/Answer देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बन जाता है, what crawled inside the poet ears, poet के कानों में क्या बज रहा था, क्या गूंज रहा था। Some Whatif crawled inside his ear, कुछ यदि ऐसा हो तो ऐसा उसके कानों में गूंज रहा था। When did it happen, यानी क्या यह कब हुआ था। It happened last night when he lay thinking, जब वो सोच रहा था। What did they do all night long, क्या वह सारी रात, यह क्या सारी रात चलता रहा। They pranced and sang all night long, बहुत लंबा टाइम तक ये गुनगुनाता रहा, बजता रहा। कि mention two Whatif that the poet thinks of, the two Whatifs are Whatif he is dumb in school, वह स्कूल में गूंगा हो जाए। And Whatif they have close the swimming pool, कि यदि स्विमिंग पूल बंद हो जाए। इन्होंने दो Whatifs पूछे थे, हमने दो Whatif ही बताए हैं क्योंकि इसमें दो ही हमने स्टेंजा में पढ़े हैं। नेक्स्ट स्टेंजा हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है? Whatif I get beat up, यदि मुझे कोई पीट दे तो। Whatif there's poison in my cup, यदि मेरे कप में कोई जहर मिला दे तो। Whatif I start to cry, यदि मैं रोना शुरू कर दूं तो। Whatif I get sick and die, यदि मैं बीमार हो जाऊं और फिर मर जाऊं तो। Whatif I flunk that test, flunk मतलब फेल होना, यदि मैं परीक्षा में फेल हो गया तो। Whatif green hair grows on my chest, यदि मेरी चेस्ट पर ग्रीन हेयर उग जाए तो। इसके भी Question/Answer हम देख लेते हैं क्या क्या बन सकते हैं। जैसे बहुत बार स्टैंजा में सबसे मेन क्या चीज़ होता है कि पोएट का नाम या पोएम का नाम पूछ लिया जाता है। Name the poet of these lines, तो नाम क्या है? Shel Silverstein is the poet of these line. What do whatif suggest, क्या था? This suggest imaginary fear in the poet's mind, उसके जो द माइंड की काल्पनिक जो फियर्स थे, डर थे, उसके बारे में बताते हैं। How does the poet think he might die, वो कैसे सोचता है कि वो मर गया तो। The poet thinks he might get sick and die. आगे है where may the green hair grow according to the poet, poet के अनुसार कहाँ ग्रीन हेयर ग्रो हो सकते हैं? According to the poet the green hair may grow on his chest, उसकी छाती पर ग्रीन हेयर उग गए तो ऐसा पोएट सोचता है। स्टैंजा नंबर तीन हम इसका देख लेंगे। Whatif nobody likes me, यदि मुझे कोई भी ना पसंद करे तो। Whatif a bolt of lightning strikes me, whatif a bolt of lightning strikes me, यदि मेरे ऊपर यानी बिजली गिर पड़े तो। Whatif I don't grow taller, यदि मैं मेरा कद बढ़ना ही बंद हो जाए तो। Whatif my head starts getting smaller, यदि मेरा जो हेड है वो छोटा होना शुरू हो जाए तो। Whatif the fish won't bite, यदि जो फिश है वो पकड़ी ही ना जाए तो, यानी मतलब जो मछली है यदि वो पकड़ी ही ना जाए तो क्या होगा। Whatif the wind tears up my kite, यदि जो हवा है मेरे पतंग को फाड़ दे तो। इसके Question/Answer क्या बन जाते हैं वो भी देख लेते हैं अभी हम।
Name the poem, पहले पोएट का नाम पूछा था जैसे कि अब पोएम का नाम है। Name the poem from which these lines have been taken. The name of the poem is Whatif. Are the what ifs imaginary or real? क्या इमेजिनरी है वो या रियल में है? नहीं, वो तो सिर्फ उसकी क्या है, इमेजिनरी है। The what ifs are imaginary. आगे है what does the poet think may strike him? The poet thinks that bolt of lightning may strike him. क्या लगता था जैसे उसके ऊपर वज्रपात या फिर बिजली जो कड़कती है आसमान में वो गिर जाए तो। What are the poet fears about his growth and head? उसके दिमाग में उसकी जो ग्रोथ को, सिर का ग्रोथ को लेकर क्या डर है? The poet fears are what would happen if he does not grow taller on his head starts getting smaller. यदि वह लंबा ही ना हो तो, या फिर उसका जो सर है वो छोटा हो गया तो। एक लास्ट क्वेश्चन और बन जाता है इसमें से। What what ifs does the poet associate with the fish and the his kite? Fish के लिए क्या था और काइट के लिए कौन कौन से what if थे इसके अंदर? He says what if the fish give up biting and the wind tears up his kite. Last stanza जो हमारा रह जाता है उसे भी हम देख लेते हैं। स्टैंजा नंबर 4, पहले इसकी हम एक्सप्लेनेशन कर लेते हैं, फिर देखते हैं इसके Question/Answer. What if the bus is late? यदि बस लेट हो जाए तो। What if my teeth don't grow in straight? यदि मेरे जो दांत है सीधे ना उगें तो। What if I tear my pants? यदि मेरी पैंट फट जाए तो। What if I never learn to dance? यदि मैं कभी भी डांस ना सीख पाऊँ तो। Everything seems well and then the night time what if strike again. वो क्या कहता है कि पूरा सब कुछ सही रहता है बट जब नाइट होती है फिर स्ट्राइक कर देते हैं दोबारा दोबारा, वही उसके what if, उसके डर उसके ऊपर फिर हावी हो जाते हैं, फिर उसको वही चीज़ें याद आने लगती हैं अगर मेरे साथ ऐसा हो जाए तो। इसके Question/Answer देख लेते हैं। Whose bus might be late? किसकी बस लेट हो जाती? The poet bus might be late, poet की ही, क्योंकि वो अपने बारे में ही कह रहा है। What may happen to his teeth? Teeth के साथ क्या हुआ? His teeth may not grow straight, उसके टीथ सही यानी सीधे नहीं उग पाए तो। Has the poet really, really torn his pant? क्या पोएट ने सच में अपनी पैंट फाड़ दी? No, he only tears it in his imagination.
When do what if strike again? What if strike again at night. कब स्ट्राइक करते हैं दोबारा दोबारा Whatif? जैसे हमारे भी दिमाग में कुछ कुछ गलत गलत बातें आती रहती हैं, कुछ अपनों के बारे में, कुछ अपने बारे में, हमारे दिमाग में भी ऐसे ही Whatif Whatif होता रहता है। वही है पोइट, वही है जो छोटे बच्चे, उनके दिमाग में भी यही Whatif, यदि मेरे साथ ऐसा ऐसा हो जाए तो, ऐसे ऐसे कुछ बातें घूमती रहती थी। ये थी आपकी एक्सप्लेनेशन थी आपकी पोएम की। साथ में उनके स्टेंजा के जो Question/Answer बन सकते थे वो ये हमने उनके आंसर भी कर लिए हैं, बिकॉज आपके पास स्टेंजा भी आता है एग्जाम में और उनके Question/Answer भी आते हैं। आज के लिए मेरी वीडियो यहीं तक थी। अगली वीडियो में अगले लेसन के साथ मिलेंगे। Thank you.